हेलो स्टूडेंट्स, ई टैब की लास्ट क्लास में हमने ये प्लान बनाया था। इस प्लान को मैंने ऑटो कैड में ड्रॉ कर लिया है, जिससे हमें थोड़ी आसानी हो। तो प्लान हमेशा एक्स और वाई में होता है ई टैब के अंदर, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ग्रिड डिफाइन करनी है, तो थोड़ा सा आपको ग्रिड को अच्छे से समझना होगा। देखिए ये डायरेक्शन कौन सी है आपकी, एक्स डायरेक्शन, ठीक है, और ये डायरेक्शन है आपकी वाई डायरेक्शन। ई टैब में जब हम ग्रिड डिफाइन करते हैं तो उसमें दो ऑप्शन होते हैं, एक तो कोऑर्डिनेट सिस्टम से और एक स्पेसिंग से। या तो आप डायरेक्ट स्पेसिंग डाल सकते हो, तो डायरेक्ट स्पेसिंग बेटर है, इससे हमें कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है। तो एक्स डायरेक्शन में एक्स के परपेंडिकुलर फर्स्ट लाइन ये है आपकी, ठीक है, और सेकंड लाइन ये है। इन दोनों के बीच में जो स्पेसिंग है वो आपकी 3.720 mm है। थर्ड लाइन ये है आपकी, इन दोनों के बीच में स्पेसिंग ये है। फोर्थ लाइन ये होगी, ये स्पेसिंग है। फिफ्थ लाइन ये होगी, स्पेसिंग गिवन है। सिक्स्थ लाइन ये होगी और सेवन्थ लाइन देखो ये होगी। भले ही छोटा सा बीम है लेकिन ये पूरी लाइन बनेगी एक ग्रिड लाइन, और आपकी एक लाइन ये होगी, ठीक है। तो spacing one, spacing two, spacing three, spacing four, spacing five, spacing six, spacing seven point seven दी हुई है, ठीक है। और एट्थ होगी ज़ीरो, यानी एक्स में आपको स्पेसिंग डालनी है three point seven two zero, one point seven three zero, five point one three five, five point one three five, one point seven three zero, four point नौ, ये वाली स्पेसिंग होगी इसके लिए, यहाँ के लिए। तो three point four two zero and point seven and zero. इसी तरह अगर हम y की बात करें तो y में फर्स्ट ग्रिड लाइन ये होगी, सेकंड ग्रिड लाइन आपकी ये होगी, थर्ड ग्रिड लाइन ये होगी, फोर्थ ग्रिड लाइन ये होगी, फिफ्थ ग्रिड लाइन ये होगी आपकी, सिक्स्थ ग्रिड लाइन ये होगी और सेवन्थ ग्रिड लाइन ये होगी और एट्थ ग्रिड लाइन ये होगी। तो इस तरह से हमारी ग्रिड बन जाएगी। उसके ऊपर फिर हम जो बीम कॉलम ड्रॉ करेंगे वो अपने प्लान के अकॉर्डिंग करेंगे। हमें ये स्पेसिंग डालनी है बस, ठीक। कुछ स्पेसिंग आपको कैलकुलेट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। ई टैब में सबसे पहले न्यू फाइल और न्यू मॉडल पे करने के बाद आपको इंडियन डाटा सेलेक्ट कर लेना है, ओके। और हमें जाना है कस्टम ग्रिड, ठीक है। यहाँ पे देखिए हम स्पेसिंग कर देते हैं और फर्स्ट स्पेसिंग है हमारी एक्स में three point seven two zero, three point seven two zero. Second spacing ये वाली one point seven three zero, one point seven three zero, third spacing five point one three five, five point one three five और नीचे भी five point one three five add करेंगे एक और, ये five point one three five है, ठीक है। ये वाली स्पेसिंग है आपकी, देखेंगे अगर one point seven three zero, one point seven three zero add करेंगे, one point seven three zero, जैसे ही मैं ऐड करता हूँ लास्ट डिजिट मिट जाती है तो इसलिए मैं दोबारा डाल रहा हूँ। उसके बाद है आपका ये वाली स्पेसिंग, ये वाली होगी, ये वाली, क्योंकि हमें ये स्पेसिंग चाहिए, ठीक है। तो three point four two zero, three point four two zero फिर ऐड करेंगे, शायद फिर ये मिट जाएगा, हाँ three point four two zero और लास्ट है हमारी zero point zero point seven और एक लास्ट में हम रखेंगे, जब स्पेसिंग हम चूज़ करते हैं तो लास्ट होगा आपका ज़ीरो, ठीक है। अब वाई में आते हैं, वाई में जो फर्स्ट ग्रिड है आपकी, ये वाली फर्स्ट ग्रिड की स्पेसिंग है one point five three zero, one point five three zero. Second spacing ये वाली two point seven three zero नहीं होगी, सेकंड स्पेसिंग होगी ये, ये स्पेसिंग, ठीक है। तो ये क्या होगी two point seven three zero, metre में ले रहा हूँ इसलिए पॉइंट लगा रहा हूँ, minus one point five, one point five three zero, ठीक है। तो zero zero two one, one point two, तो उसके बाद नेक्स्ट है one point two, one point two के बाद जो हमें स्पेसिंग चाहिए वो चाहिए ये वाली स्पेसिंग, ये वाली स्पेसिंग कितनी है, ठीक है। तो ऑटो कैड में देख लेते हैं हम, ये स्पेसिंग, ये स्पेसिंग वन पॉइंट, ये वाली one point one two six, one point one two six, ठीक है। इसको अंडो कर देते हैं। नेक्स्ट स्पेसिंग होगी हमारी, यहाँ तक हो चुकी है हमारी ये स्पेसिंग। अब ये स्पेसिंग, तो ये स्पेसिंग है two point eight eight five, two point eight eight five add कर लेते हैं हम, लास्ट था two point eight eight five, ठीक है। इसके बाद हमें चाहिए ये स्पेसिंग, ये वाली स्पेसिंग, ठीक है। तो ये वाली स्पेसिंग में मेजर कर लेते हैं यहाँ से यहाँ तक, point five three nine, zero point five three nine, zero point five three nine, ठीक है। अब हमें चाहिए ये वाली स्पेसिंग, ये वाली स्पेसिंग, ये स्पेसिंग मिल चुकी है हमें, ठीक है। अब हमें ये वाली स्पेसिंग चाहिए, तो ये वाली स्पेसिंग क्या है मेज़र कर लेते हैं, two point two seven six, two point two seven six, और उसके बाद लास्ट है हमारी two point five four zero, ये वाली two point five four zero, two point five four zero add करते हैं, एक होगा आपका zero, two point five four zero. एक ग्रिड हो चुकी है, कलर चेंज कर देते हैं ग्रिड का, ओके ओके। कुछ गलती होती है तो हम बाद में इसको ठीक कर सकते हैं। तो हमारे नंबर ऑफ फ्लोर सेवन है और हाइट हम ईच फ्लोर की एज्यूम कर लेते हैं थ्री मीटर, सेवन, ओके कर लिया हमने। ग्रिड डिफाइन हो चुके हैं, ये है आपका थ्री डी व्यू, ये है आपका प्लान, ठीक है। अब हमें क्या करना है, एम थर्टी का लेके एक बीम और कॉलम ये जो दिए हैं अलग अलग टाइप के सी वन सी टू, ये हमें डिफाइन करनी है। तो डिफाइन सबसे पहले material, add new material, Indian concrete, M thirty, M thirty आ गया, ओके ओके। फिर डिफाइन करते हैं सेक्शन में जाके फ्रेम, ऐड न्यू रेक्टेंगल और इसका होगा C one M thirty, C one column है आपका four fifty by four fifty, okay. एक और कॉलम ऐड करते हैं सी टू और एम थर्टी सी टू है आपका six hundred by four fifty. उसके बाद एक बीम है आपका three hundred by four hundred, add rectangle beam डाल देते हैं बी वन एम थर्टी और इसकी वैल्यू है three hundred by four hundred, तो फोर हंड्रेड डेप्थ होगी और थ्री हंड्रेड इसकी विड्थ होगी। ऐड एक और बीम ऐड करते हैं rectangle B two M thirty और इसका साइज गिवन है थ्री हंड्रेड बाई सिक्स हंड्रेड, तो सिक्स हंड्रेड डेप्थ होगी और थ्री हंड्रेड विड्थ होगी। ओके, तो हमारे डिफाइन हो चुका है C one C two column, B one B two column, beam sorry. Okay कर दिया। अब हमें ड्रॉ करना स्टार्ट करना है, ठीक है। सबसे पहले मैं ले लेता हूँ column, C one column, C one column और देखते हैं ड्राइंग में, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप one two three four five column है, तो ड्रॉ कर देते हैं फर्स्ट कॉलम, ठीक है। सेकंड कॉलम 3.8 समथिंग यहाँ पे है, ये यहाँ पे है सेकंड कॉलम, थर्ड कॉलम है आपका यहाँ पे, फोर्थ कॉलम है यहाँ पे और फिफ्थ कॉलम है आपका यहाँ पे। और यहाँ पर आपके सारे सी टू कॉलम है। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे सी टू कॉलम कर लिया और यहाँ पे आपका सी टू, सी टू, यहाँ पे देख लेते हैं सामने, हाँ C two column, C two column और सी टू कॉलम। यहाँ पे सारे सी वन कॉलम, तो यहाँ पे सी वन दोबारा से कर लेते हैं और कहाँ एक बार और देख लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे है, यहाँ पे है, उसके बाद आपका यहाँ पे है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे सी वन कॉलम। उसके बाद ये चार कॉलम है आपके सी वन, ये कॉलम है सी वन, ये है सी वन, ये सी वन, ये सी वन, ठीक है। उसके बाद भी चार कॉलम सी वन है, ये, ये, ये और ये, सॉरी ये नहीं होगा, ये यहाँ पे होंगे, तो इसको डिलीट कर देते हैं इस तरह से। अब यहाँ पे भी सारे सी वन कॉलम है, केवल यहाँ पे एक सी टू कॉलम है, ठीक है। तो कॉलम लिया हमने, यहाँ पे सी वन है सारे कॉलम। तो एक बार ड्राइंग को देखते हुए एक कॉलम आपका यहाँ पे नीचे है कि ऊपर है, ऊपर है, यानी कि एक कॉलम है यहाँ पे और एक कॉलम है आपका यहाँ पे सी वन, एक कॉलम यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद सी टू कॉलम है आपका, ठीक है, ए यहाँ पे। तो सभी कॉलम हो चुके हैं, ठीक है। अब कॉलम टू कॉलम हमें बीम बनाना है। इसमें लिखा हुआ है जो चार मीटर से छोटे हैं बीम उनको साइज ये देना है बी वन, और जो पाँच चार मीटर से ज़्यादा है तो चार मीटर से ज़्यादा देखिए एक तो ये है, एक ये है, एक ये है, ये है, ये है, ये है, ये है, बस, और कोई भी नहीं है, एक ये है, ठीक है। तो ड्रॉ करते हैं, मैं ऊपर वाला लूँगा जिससे हम जॉइंट टू जॉइंट बना सके, और मैं ले लेता हूँ beam B two greater than four metre. तो देखिए ये कॉलम से ये कॉलम और फिर ये कॉलम, फिर ये, फिर ये, ठीक है। हम्म, कुछ गलती हुई है, यहाँ पर भी कॉलम होगा, यहाँ पे कॉलम होगा सी वन, यहाँ पे ये जब मैं मिलाया यहाँ पे सी वन, तो यहाँ पे सी वन कॉलम लगा देते हैं।
देखिए इतनी मेहनत की मैंने और यहाँ पर एक गलती हो गई है कि मैं यहाँ पे वन स्टोरे को ऑल स्टोरे करना भूल गया, जिससे जिससे केवल एक ही स्टोरे पर ये बीम बने हैं और ये कॉलम बने हैं। अगर ऐसी मिस्टेक आपसे हो जाए और बहुत टाइम लगा हो आपको उसको करने में, तो क्या करेंगे वो मैं करने के बाद बताता हूँ। अभी वन स्टोरी रह के ही बना लेते हैं, ठीक है। तो बीम, ये बीम एक मिनट देख लेते हैं ये कहाँ पे है, ठीक है। ये कॉलम नहीं होगा, यहाँ पे कॉलम होगा, ये कॉलम नहीं होगा, ठीक है, ये भी कॉलम नहीं होगा, कॉलम होगा यहाँ पे और बीम बनेगा आपका यहाँ से यहाँ, ठीक है। और एक बीम बनेगा आपका ये चार मीटर से बड़ा, एक ये बनेगा आपका चार मीटर से बड़ा। उसके बाद सारे छोटे बीम हैं, तो हम क्या करते हैं, छोटा बीम ले लेते हैं बी वन, ठीक है। अब इसको ड्रॉ कर देते हैं। इसी तरह से सारे बीम ड्रॉ कर लेंगे हम। एक बार आप क्या कर सकते हैं, कंट्रोल डी प्रेस करेंगे, इससे ये हाइड हो जाएगा। पर क्या है कि कंट्रोल डी मैंने शॉर्टकट किसी और का बनाया हुआ था, मैं राइट क्लिक करके यहाँ पे देखिए, यहाँ पे है आपका ग्रिड हाइड करने का। तो यहाँ पे देख के अगर मैं इससे मैच करूँ और बीम ड्रॉ करूँ जल्दी से, ग्रिड हाइड करने के बाद थोड़ा इजी होगा। ये बीम टेढ़ा बन गया, इसको डिलीट करके दोबारा लेना है और जूम करके थोड़ा सा आराम से, ठीक है। अभी भी टेढ़ा बना है। बीम लिया हमने और ये नहीं हो रहा है तो हम क्या करेंगे, ग्रिड को लाएंगे और मैं इस वाले बीम से बना देता हूँ बी वन, ये देखिए, ठीक है। ग्रिड को हाइड कर देते हैं, लगभग बनने वाला हमारा स्ट्रक्चर। दोबारा ग्रिड को बना देते हैं और ये वाला बीम लेते हैं। लगभग बन चुका है, एक बार चेक करते हैं इसको बनाने के बाद। सॉरी कंट्रोल डी नहीं, राइट क्लिक करके सो तो क्या हमारा स्ट्रक्चर इस तरह से नज़र आ रहा है? अभी भी कुछ चीज़ें रह गई हैं। यहाँ पर बीम और ठीक है, अब देखते हैं। अब हमारा स्ट्रक्चर इस तरीके का नज़र आ रहा है। इसको डिलीट कर देते हैं। ये बीम देखिए थोड़ा टेढ़ा नज़र आ रहा है, तो इसको मैं दोबारा बना देता हूँ, ठीक है। और इस बीम को भी मैं दोबारा बना देता हूँ। या हम क्या करते हैं, ग्रिड को ऑन करते हैं और ग्रिड ऑन करने के बाद बना देते हैं। तो हमारा ये बन चुका है, देखिए। अब मैंने जो एक बीम रह गया है बी टू, यहाँ पे इससे बनाते हैं। तो हमारा प्लान बन चुका है। इसमें केवल एक ही चीज़ हमसे रह गई है कि हमने जो है यहाँ पे हम भूल गए हैं इसको वन स्टोरी को ऑल स्टोरी करना, जिससे केवल एक ही स्टोरी, टॉप स्टोरी पे हम बीम ड्रॉ कर पाएँ। तो इसको नीचे तक कैसे ड्रॉ करें, इसके लिए एक बहुत अच्छा टूल है जो मैं नेक्स्ट क्लास में आपको बताऊंगा और मैं अभी आपको इस वीडियो में बता देता हूँ, आप प्रैक्टिस कर सकते हो। तो आपको जाना है एडिट, और एडिट में है एक रेप्लिकेट ऑप्शन। रेप्लिकेट क्या करता है, कॉपी करता है स्टोरी। तो स्टोरी पे मैं गया और सेवन्थ स्टोरी को हमने सबसे पहले सेलेक्ट किया, सिलेक्ट स्टोरी सेवन, ठीक है, और इसको रेप्लिकेट कहाँ तक किया, बेस तक, ठीक है। सेवन्थ को सिलेक्ट किया और देखिए जैसे ही मैं अप्लाई पे माउस ले आता हूँ तो ये पूरा बन जाता है। ओके, ये बन चुका है, ठीक है। एक बार इसका थ्री डी व्यू देखना चाहेंगे आप तो देख सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। अब क्या करना है, हमें ऑल स्टोरी करना है और एक स्लैब डिफाइन करनी है। ऐड न्यू 150 mm की हमने एज्यूम की थी, एम थर्टी एज्यूम कर लेते हैं, थिकनेस 150 और मेम्ब्रेन्स जो हमने बताया था कि किस टाइप की मॉडलिंग होती है हमने डिफाइन की। और यहाँ से हमने लिया स्लैब, ये वाले इससे बना लेते हैं और यहाँ पे स्लैब सेलेक्ट कर लिया प्रॉपर्टी, और ऑल स्टोरेज तो है ही हमारा। तो हम इस तरह से आप स्लैब बना सकते हैं पूरी, इस तरह से भी आप ड्रॉ कर सकते हैं स्लैब इस तरह से। तो स्लैब डिफाइन हो चुकी है। अभी हम बेस की स्लैब डिलीट करनी है तो वन स्टोरी पे गए, प्लान सॉरी प्लान बेस, और बेस पे बीम और ये सब डिलीट करके दोबारा से जॉइंट सेलेक्ट किए हमने और असाइन किया जॉइंट रिस्ट्रेन फिक्स ओके। तो हमारा जो प्लान है बन चुका है, बिल्डिंग का मॉडल बन चुका है। एक्सट्रूड करके आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, देखिए ये रहा, ठीक है। और इसको थोड़ा अलग ग्राफिक में देखना हो जिससे क्लियर आप देख सको तो यहाँ पे जाके ग्राफिक कलर डिस्प्ले और यहाँ पे आप कर सकते हैं ब्लैक बैकग्राउंड इस तरह से। कीबोर्ड के एरो से उसे रोटेट कर सकते हैं। थ्री डी में देखने का ये फ़ायदा आपको ये पता चल जाता है कि कहाँ पे कोई एरर तो नहीं है, कहीं बीम छूट तो नहीं गया है, कहीं कॉलम तो नहीं छूट गया है। तो एक बार थ्री डी में जाके पूरे रोटेट करके स्ट्रक्चर को देख लिया। अब नेक्स्ट स्टेप होगा इस पर लोडिंग। एक रेजिडेंशियल बिल्डिंग पे हम कितने टाइप के लोड लगाते हैं, कैसे एनालाइज करते हैं, कैसे डिज़ाइन करते हैं, वो आपकी नेक्स्ट क्लास में होगा। और उस नेक्स्ट क्लास के बाद ये एक रिवीजन वीडियो बनेगी, तो रिवाइज करना ना भूले। कल क्लास होगी। Thank you.